प्राथमिक साला, मादमिक साला एबं EPES में समय सारな का निर्धारन कर निर्धारि समय सारा के अनुसार ही हमें छात्रों को अध्यापन कराना है इस समन में राजसिक्षा केंद मत पृदेश भौपाल के दोरा एक सैडूल जारी किया गया था जिसमें बताया गया था कि किस समय अवधी में छात्रों को कौन-कौन से कंटेंड पर अध्यापनकार कराना है जैसे राजशिक्षा केंदर का सैडूल हम देखें तो इसमें प्रात्मिक और माध्मिक दोनों इस्तर के लिए जो सैडूल है वो दिया गया था जिसमें कक्चा 1 वद 2 की बात करें तो कक्चा 1 वद 2 में पूरे सत्र कक्चा 1 की ही पुस्तकों से अध्यापनकार किया जाएगा लेकिन इसमें कच्छा 2 के चात्रों के लिए जो learning gap की सामगरी है वो भी प्राप्त हुई है तो कच्छा 2 के चात्रों को learning gap की सामगरी में भी अभ्यासकार कराना है इसके अत्रिक तयादी सैडूल को हम देखें तो सैडूल 2 पार्ट में दिया गया है पहले पार्ट में प्रात है 10 बच कर 30 मिनट से दोपहर 2 बच कर 30 मिनट तक इसमें दक्सता उन्यन और बर्सीट पर कार करना है और जो इसका सेकंड पार्ट है 2 बच कर 30 मिनट से साम 4 बच कर 30 मेट तक इसमें bridge course पर कार करना है और इसकी जो समय अब धी दी गई है प्रात्मिक साला के लिए 13 नॉबर 2021 से 15 जनवरी 2022 तक लेकिन इसके पश्चात 16 जनवरी 2022 से इसमें आपको दक्सता उन्यन या फिर bridge course पर पहले पार्ट में अभ्यास कराना है और दूसरा जो पार्ट है इसका इस पार्ट में दोपहर 2 बच कर 30 मेट से सायम 4 बजे तक इसमें कक्षा स्थर की जो पार्ट पुस्तक है इसका अध्यापन कार कराना है इसी परकार से माध्मिक साला का भी schedule दिया गया है जैसे हम माध्मिक साला में देखें तो इसमें भी दो पार्ट में जानकारी दी गई है कि आप इस परकार से छात्रों का अभ्यास करा सकते हैं दोनों ही schedule में बताया गया है कि जो पार्ट पुस्तक का अध्यापन है वो जन्वरी महा से होगा प्रात्मिक साला में 16 जन्वरी 2022 से और माध्मिक साला में 1 जन्वरी 2022 से पार्ट पुस्तकों का अध्यापन कार कराया जाएगा इसके पूर्व, दक्स्ता उन्यन और ब्रिज कोर्स किबल दो ही कार करना है और इन दोनों का ही schedule हमें time table पर बनाना है अब राज सिख्यकेंद का जो schedule है इसमें हम देखेंगे कि केवल content दिये गए है कि आपको किस समय में कौन से content पर अध्यापन कराना है अब जैसे दक्स्ता उन्यन की बात करें तो दक्स्ता उन्यन 3 विस्यों का है वहीं bridge course की बात करें जो हमारे द्वारा बनाई गई है और जो समय सायनी है किवल सुझावात्मक है आप अपनी साला की सिख्षक संख्या और परिस्तिती के अधार पर समय सायनी तयार कर सकते हैं इसमें आप देखेंगे कि हमने विस्योंग अलग अलग इसमें define किया है कि किस कालखंड में कौन से विस्य का अध्यापन कार करें चाहे दक्सताउनियन बर्गबुक की बात करें या फिर लर्निंग एप सामगरी की इसमें विस्यवार कालखंड के अधार पर हमने time table का एक निर्धारन किया है आप चाहें तो इस अधार पर भी अपनी साला का time table बना सकते हैं time table के बल सुझावात्मक है आप इसमें परिवर्तन भी कर सकते हैं और उक तो जो time table आप देख रहे हैं वो वीडियो के description box से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं एथी समय सार्णी के निर्धारन के सम्मन में एक बहुत ही महत्मून जानकारी आसा है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी मिलते हैं कुछ इसी परकार की जानकारियों के साथ में अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहिन